Hello everyone, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel Mehwish Dua products review. कैसे हैं आप सब लोग? I hope everyone is fine and doing well. तो गाइज़ आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक amazing manicure pedicure की दो स्टेप्स। तो I hope कि आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखेंगे। मेरी वीडियो पसंद आती है तो like कर दें, bell icon प्रेस करें ताकि वीडियो की notification आप लोगों तक पहुँच पाए। चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो बिना किसी देरी के let's begin with the video. So guys, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Dr derma का manicure और pedicure. तो ये बहुत ज़्यादा बेहतरीन manicure और pedicure है। मैंने इसे यूज़ किया है, मुझे क्या रिजल्ट्स मिले हैं आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो मैं सिर्फ इसके दो ही स्टेप्स आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपने स्टेप्स से। मैं आपको बताऊंगी कि कौन सा स्टेप पहले यूज़ करना है, कौन सा बाद में यूज़ करना है, किस तरह यूज़ करना है, कितनी देर यूज़ करना है, कौन सी स्किन पे यूज़ करना है, कौन सी स्किन पे नहीं यूज़ करना है, सब मैं आज आपको वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ कि इसके कौन-कौन से स्टेप्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ whitening mask, और दूसरा मैं आप लोगों के साथ जो शेयर करने वाली हूँ वो है ये, ये है वाइटनिंग मसाज। मैं इन दोनों का review आप लोगों के साथ जो है शेयर करने वाली हूँ। तो गाइज़ पहले बात करते हैं hand and foot whitening mask की। तो इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि हम जब भी manicure या pedicure बाय करने जाते हैं तो हम जो है अलग-अलग यूज़ करते हैं, यानी दो से तीन या चार से पाँच स्टेप्स manicure के, फिर चार से पाँच स्टेप pedicure के, और दोनों अलग-अलग स्टफ़ जो कि थोड़ा यूज़ करने में मुश्किल हो जाता है। तो ये जो है Dr derma ने प्रोवाइड किया है एक ही बॉक्स में दोनों ही, यानी कि आपको एक कंटेनर में मैनी और pedicure दोनों मिलने वाले हैं। जैसे कि हमारे पास जो मास्क है ये manicure pedicure दोनों के लिए है, तो आप इसे foots एंड हैंड पे भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे क्लियरली सामने लिखा हुआ है। तो आपको अलग-अलग यानी manicure का अलग मास्क, pedicure का अलग मास्क लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया है hand and foot whitening mask. तो आप इसे जो है manicure और pedicure एज दोनों में यूज़ कर सकते हैं। अब हम जो है पहले मास्क की बात करते हैं और इसके पैकेजिंग की बात करते हैं। तो गाइज़ ये है इसकी पैकेजिंग। सो ये ब्रांड कौन सा है ये भी मैं आपको यहाँ बता देती हूँ। ये है Dr derma का brand the science of nature. तो ये प्रोफेशनल है Dr derma the science of nature. तो आपको जो है Dr derma के बहुत ज़्यादा बेहतरीन प्रोडक्ट्स मिलते हैं, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें जो है आपको इसकी मिल जाती हैं। तो अभी हम इसकी बात करते हैं तो इसकी पैकेजिंग में नीचे की तरफ वाइट कंटेनर है छोटा सा, और ऊपर की तरफ आपको सिल्वर यानी ग्रे कलर में जो है इसका कैप मिलता है, जिसके ऊपर इसका brand Dr derma the science of nature professional लिखा हुआ है और नीचे की तरफ hand and foot whitening mask है। और अब मैं आपको बताती हूँ ये किस skin type के लिए आप इसे जो है यूज़ कर सकते हैं। ऑल skin type, जी हाँ, आप इसे किसी भी skin type के लिए यूज़ कर सकते हैं। आपकी कैसी भी स्किन है आप इसे ट्राई कर सकते हैं। तो अब जो है हम इसकी बैक साइड के बारे में बात करते हैं तो ये 120 ml है, इसके ऊपर इन्होंने मेंशन भी किया हुआ है। और जो इसके इंग्रेडिएंट्स अब मैं आपको बताती हूँ वो है इसमें एलोवेरा जेल का इसके अंदर इस्तेमाल किया गया है, glycerine, zinc oxide, titanium oxide dioxide इसके अंदर यूज़ किया गया है, kojic acid, almond oil, natural waxes, fragrance इसके अंदर यूज़ किए हैं और और भी दो तीन प्रोडक्ट्स, दो तीन इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हुए हैं। तो अब जो है इसकी बात करें कि इसे किस तरह हमें यूज़ करना है, वो भी पीछे मेंशन किया हुआ है। तो बेसिकली ये Dr derma facial and hand hand and foot whitening mask है। ये बहुत ज़्यादा यूनिक ब्लेंड है नेचुरल whitening ingredients का, uh, जो कि आपके जो है आपकी स्किन को वाइटनिंग और आपकी स्किन को glowing effect देता है। ये टाइटन, ये आपकी स्किन को टाइटन कर देता है और सारे रिमेन प्रोडक्शंस को जो है मेलानिन प्रोडक्शन को जो है ब्लॉक कर देता है। तो अब इसे अप्लाई करने का तरीका भी मैं आपको साथ ही साथ बताती हूँ। अब जो है मैं इसे अपने हैंड पर यूज़ करूँगी। तो अब इसे ओपन करके देखते हैं कि ये अंदर से किस तरह का है। सो गाइस, नॉर्मली हमें इसका कैप जो है ऊपर की तरफ से उतार लेना है और ये रहा इसका आ, मास्क। तो मैंने इन दोनों चीज़ों को पहले भी यूज़ किया है, आप लोगों के साथ review share करने के लिए मैंने इन्हें और बाय किया है। ये बिल्कुल न्यू है। तो आपको इसके ऊपर इस तरह की प्लास्टिक शीट मिल जाती है जिसे हम साइड से जो है रिमूव कर लेंगे। सो गाइज़, ये मैंने रिमूव कर लिया है अपना मास्क। इसे मैं अच्छे से जो है रिमूव कर लेती हूँ और ये रहा मेरा मास्क। एंड आप कलर देखें कितना ज़्यादा प्यारा पिंक कलर है इसका। सो, ये रहा इसका कलर, एक सेकेंड। सो गाइज़, ये रहा इसका कलर जो कि पिंक कलर है। I hope आप लोगों को नज़र आ रहा है। स्क्रीन में थोड़ा सा लाइट पिंक है लेकिन रियलिटी में बहुत ज़्यादा डार्क पिंक कलर है। इसका कलर बहुत ज़्यादा प्यारा है और इसके फ्रेगनेंस की बात की जाए तो वो भी बहुत बहुत ज़्यादा प्यारी है। तो अब इसके टेक्सचर की बात कर लेते हैं। सो गाइस, इसका टेक्सचर जो है बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट टेक्सचर है इसका।
देखें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्मूथ टेक्सचर अप्लाई करने में बहुत ज़्यादा इजी है। नॉर्मल मास्क मास्क जो है मैंने अप्लाई किए हैं उनसे इसका टेक्सचर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, लाइक क्रीमी टेक्सचर है इसका। और अब मैं जो है आपको इसका कलर दिखा देती हूँ एक बार। सो गाइज़ ये रहा इसका पिंक कलर। सी स्क्रीन में थोड़ा सा वाइट दिख रहा है पर ये रियलिटी में पिंक है। तो अब जो है हम इसे अप्लाई करने का तरीका भी देख लेते हैं कि हमें इसे किस तरह से जो है अप्लाई करना है। तो आपको अपने जो है क्वांटिटी के हिसाब से ले लेना है और फिर मास्क को अपने हैंड पर, अपने फेस पे, सो अपने हैंड पर अप्लाई कर लेना है। अच्छे से आपको पूरे हैंड को, या फिर अगर आप फुट पे यूज़ कर रहे हैं तो पूरे फुट को अच्छे से इससे कवर कर लें। तो पहले हम रिंग उतार लेते हैं और अपने पूरे हैंड को जो है इस मास्क की हेल्प से कवर कर लेते हैं। सो गाइज़ ये देखिए मैंने सारे ये जो फिंगर्स पे यहाँ इस एरिया में हमारे थोड़े डार्क एरियाज़ होते हैं, यहाँ पर भी डार्कनेस होती है, तो आपने यहाँ पर इसे अच्छे से अप्लाई करना है ताकि अच्छा सा ग्लोइंग whitening effect प्रोवाइड हो जाए। और ये आपको फर्स्ट ट्राई में ही बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट जो है प्रोवाइड करने वाला है। तो अब देखते हैं कि हमें नेक्स्ट इसे किस तरह अप्लाई करना है। तो आपको जो है इसे अपने हैंड की क्वांटिटी के हिसाब से अपने हैंड एंड फुट पर अप्लाई कर लेना है। थिन लेयर अप्लाई करना है इसके, जैसे कि मैंने इसका थिन लेयर अप्लाई कर लिया है। और फिर आपने इसे 10 से 15 मिनट तक जो है छोड़ देना है और फिर लूक वार्म वाटर के साथ इसे वॉश कर लेना है। तो गाइज़ मैंने बिल्कुल जो है डायरेक्शन के हिसाब से thick thin layer sorry thin layer यानी कि पतली लेयर इसकी मैंने अप्लाई कर ली है अपने हैंड पर। अब मैं वेट करूंगी 10 से 15 मिनट तक इसके सूखने का। जब ये अच्छे से ड्राई हो जाएगा तो उसके बाद हम अपने हाथ को जो है वॉश कर लेंगे। सो गाइज़ मेरा थोड़ा सा ही ड्राई हुआ है, किसी किसी प्लेस से अभी भी ये थोड़ा थोड़ा जो है ड्राई नहीं हुआ है और जो है मैं इसे अब वॉश कर लूँगी। लेकिन आपको इसे टोटल 10 से 15 मिनट तक अप्लाई करके रखना है और उसके बाद धोना है। तो मैं मिलती हूँ आपको वॉश के बाद। सो गाइज़ ये रहा रिज़ल्ट जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। ये देखें आप डिफरेंस दोनों हैंड्स में अमेजिंग इसका मुझे डिफरेंस लगा। आ, मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी बात इसकी ये लगी, आपके हैंड को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना देता है, मॉइस्चराइज बना देता है, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। और ग्लोइंग और ब्राइटनिंग इफेक्ट बहुत बहुत ज़्यादा देता है। अगर आप, मैंने तो इसे सिर्फ थोड़ी देर के लिए ही अप्लाई किया था, लेकिन अगर आप टाइम के हिसाब से पूरे 10 से 15 मिनट तक अप्लाई करके रखते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा इससे भी ज़्यादा बेहतरीन रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। तो चलिए अब बात करते हैं हमारे सेकंड स्टेप की।
जो आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ वो है ये hand and foot whitening massage. इसकी सेम पैकेजिंग है, ऊपर की तरफ जो है इसका ब्रांड Dr derma है, नीचे की तरफ भी वही सेम लिखा है, बस ये मसाज क्रीम है और इसके सारे स्टेप्स ऑल skin type के लिए हैं, तो डरने की कोई बात नहीं, आप किसी भी स्किन के लिए इसे यूज़ कर लें। पीछे की तरफ इसके सारे इंग्रेडिएंट्स और इसकी खूबियाँ बेनिफिट्स बयान किए हुए हैं। तो इसके अंदर जो इन्होंने यूज़ किया है सारा इंग्रेडिएंट्स वो मैं आपको जो है यहाँ पर शेयर कर देती हूँ। तो इसके अंदर जो है यूज़ किए गया है एलोवेरा जेल, इसके अंदर यूज़ किया गया है सेटल अल्कोहल, ग्लिसरीनिक, इसके अंदर यूज़ किया गया है almond oil, jojoba oil, natural wax fragrance जो कि इसके हर जो है स्टेप में है और ये भी 120 ml है। अब मैं आपको बता देती हूँ कि ये Dr derma का hand and foot massage cream है। ये एक यूनिक ब्लेंड है of jojoba oil and almond oil जो कि रीस्टोर करता है आपकी नेचुरल स्किन को, मॉइस्चराइज करता है और हेल्प करता है आपकी स्किन को whitening glowing effect देने के लिए। इसके natural ingredients आपकी स्किन को जो है वाइटन कर देते हैं और आपकी स्किन को सॉफ्ट और मॉइस्चराइज बना देते हैं। अब जो है हम इसे अप्लाई करेंगे किस तरह वो भी मैं आपको यहाँ बता देती हूँ। तो पहले मैं आपको इसे ओपन करके दिखा दूँ। तो ये भी नॉर्मल ही ऊपर की तरफ से इसका कैप हम ओपन करेंगे और ये देखें ये है इसका अंदर से, इसके ऊपर भी प्लास्टिक शीट है। तो अब हम जो है इसकी भी प्लास्टिक शीट को जो है अच्छे से ओपन कर लेते हैं। सो गाइज़ ये रहा इसका क्रीम। जो क्रीम है वो मैं आपको दिखाती हूँ। क्रीम वाइट कलर में है नॉर्मल क्रीम्स की तरह, पर इसका टेक्सचर काफ़ी ज़्यादा जो है आप देखें काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट स्मूथ और बटरी बटरी सा इसका टेक्सचर है। अब मैं इसे जो है अपने हैंड पे अप्लाई कर लेती हूँ। कितनी देर तक अप्लाई करना है, कब तक अप्लाई करना है वो भी जो है हम यहाँ पर देख लेते हैं। पहले हम इसे अपने हैंड पे जो है अप्लाई कर लेते हैं। तो अब मैं इसे इस क्रीम को अपने हैंड पे अप्लाई करूँगी। तो पहले इन्होंने मेंशन किया है कि आपको इसे अपने एरिया पे, फुट और हैंड्स के एरिया पे अपनी क्वांटिटी के हिसाब से यूज़ करना है और फिर इसे सर्कुलर मोशन में मसाज करना है दो से तीन मिनट तक और लूक वार्म वाटर के साथ आपको इसे जो है वॉश कर लेना है। तो अब हम यहाँ पर लगा लेते हैं इसको अच्छे से मसाजिंग क्रीम को। तो इन्होंने मेंशन नहीं किया कि इसे हमें ऑब्ज़र्व करना है या फिर नहीं, तो मैं इसे अच्छे से पहले लगा लेती हूँ और फिर आप लोगों को बताती हूँ।
सो गाइस ये देखिए मैंने अपने पूरे हैंड्स पे इसे अच्छे से डार्क एरिया है जहाँ पर वहाँ पर लगा लिया है। इसको लगाने के बाद मेरा हैंड काफ़ी ज़्यादा मुझे मॉइस्चराइज लग रहा है, जिसे आप नॉर्मल मॉइस्चराइज़र लगाते हैं वैसे इसका नहीं है टेक्सचर, बहुत ज़्यादा अच्छा इसका टेक्सचर है क्योंकि इसके अंदर जोजोबा ऑयल और आलमंड ऑयल का यूज़ किया गया है। I really like this moisturiser. तो अब मैंने इसे अप्लाई कर लिया है। अब मैं दो से तीन तीन मिनट तक वेट करूँगी और फिर हम इसे वॉश कर लेंगे। सो गाइस मुझे दो से तीन मिनट हो गए हैं इसे अप्लाई किए हुए, तो अब मैं मिलती हूँ आपको हैंड वॉश के बाद। सो गाइस ये रहा मेरा हाथ धोने के बाद, काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चराइज, सॉफ्ट और स्मूथ मुझे हैंड फील हो रहा है। वाइटनिंग glowing effect भी आया है। मुझे तो ये manicure pedicure बहुत अच्छा लगा। सबसे बड़ी बात कि एक ही कंटेनर में आते हैं, बेस्ट ब्रांड में है, इंग्रेडिएंट्स अमेजिंग है, बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। I hope आप इन्हें ट्राई करना ज़रूर चाहेंगे और अगर आप इसे ट्राई करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स में बताएं, नहीं तो आप मुझे जो है इंस्टा पर और फेसबुक पर भी बता सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो जाने से पहले मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, bell icon को प्रेस करें। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।